चलिए तो आगाज बहुत शानदार है और उम्मीद करते हैं किसी शंखनाद की तरह टीम इंडिया की भी जीत हो। लेकिन सितारे बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। टीम इंडिया के सितारे अभी क्या कह रहे हैं सेमीफाइनल को लेकर?
हाँ देखिए दस तारीख को साढ़े छह बजे एडिलेड में ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। इसमें कुंडली मेष लग्न की बनती है। कुंडली में शनि एकादश भाव के चंद्रमा को भी, चंद्रमा से एकादश भाव को भी देखते हैं और वहां गुरु बैठे हुए हैं, तो 60-40 के चांसेस हैं इंडिया का जीतने का।
जो टॉस के समय की जो कुंडली बन रही है वह मकर लग्न की कुंडली बन रही है और लग्न में ही शनि है, तो बिल्कुल यहाँ पर चमत्कारी वहां पर परिवर्तन होगा।
मतलब टॉस के समय की कुंडली भी आपने निकाली है तो बड़ी स्पेसिफिक जानकारी है फिर तो।
टॉस के समय की भी कुंडली है और जब जब प्ले होगा, स्टार्ट होगा भारतवर्ष के समय के अनुसार डेढ़ बजे का, उस समय भी कुंभ लग्न की कुंडली आ जाती है।
हाँ हाँ
लड़ाई तो बराबर की है। गणेश जी सिक्सटी फोर्टी कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि सेवेंटी थर्टी का खेलना हो जाए।
देखिए ग्यारहवां भाव चोट दे देता है, रोग दे देता है, लेकिन धन की प्राप्ति, लाभ की प्राप्ति भी कराता है। तो दोनों घटनाएं देखने को मिलेंगी।
दोनों घंटे
संघर्ष बहुत जबरदस्त होगा, बट फाइनली भारत के पक्ष में ये मैच जाएगा।
पराक्रम भाव का स्वामी चंद्रमा लगन में उच्च का होने वाला है जब हमारा मैच होगा, तो उस टाइम पे स्थितियां पराक्रम भाव की बहुत मजबूत हो रही है और उच्च का चंद्रमा जब लगन में आएगा तो लगन को बहुत स्ट्रांग बल देता हुआ नजर आ रहा है। नाइन्थ और टेंथ लॉर्ड जो शनि है हमारा, वो भी अब हमारा डायरेक्ट हो गया है और मूल त्रिकोण राशि की तरफ जा रहे हैं शनि महाराज भी, तो ये भी भारत के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है।
और भारत की इस समय बहुत प्रखर स्थिति, कांटे की टक्कर है, लेकिन विजय के योग बन रहे हैं शत प्रतिशत।
पॉजिटिव पॉइंट बताइए। हाँ हम्म
शनि और सूर्य, सूर्य का दिन है तो सूर्य और शनि आपस में शत्रु हैं और बृहस्पति हमारा तीन अंक है बृहस्पति का, तो बृहस्पति और सूर्य आपस में मित्र है, इसलिए हम शत प्रतिशत दावे के साथ कह सकते हैं कि हमारा भारत का विजय प्राप्त होगा।
ये भी सौ प्रतिशत वाला मामला आपका भी है। चलिए।